दोनों ब्लैक और ब्लू लाइन मिल रही हैं आपस में, बाकी आप किसी भी नंबर पे देखोगे तो वो मैच नहीं खा रही। तो जहाँ पे मिलता है, जैसे कि मिला तो ये सिक्स एम एम है, तो हमने क्या किया, इस पे लीस्ट काउंट है, तो लीस्ट काउंट कितना था, जैसे हमारी इस स्केल का लीस्ट काउंट है 0.1 पॉइंट एम एम, तो इस सिक्स को हम लीस्ट काउंट मतलब 0.1 पॉइंट एम एम से मल्टीप्लाई कर देंगे। जैसे ही मल्टीप्लाई करेंगे 0.60 आ गया। हम तीनों को टोटल करेंगे और आपकी जो डायमेंशन होगी, जो थिकनेस होगी प्रोडक्ट की, वो होगी 12.60 mm। चलिए आगे बढ़ते हैं, कुछ और देखते हैं। चलिए एक और प्रोडक्ट हमने लगाया, फॉर एग्जांपल कुछ आ, थोड़ा सा ऐसे करके देखते हैं। हाँ, तो कुछ और प्रोडक्ट हमने लगाया, जैसे कि इस तरीके से हमने थिकनेस निकालने के लिए, आप इमेजिन करिए कि यहाँ पे एक कोई प्रोडक्ट है जिसकी थिकनेस हमें निकालनी। तो पहला नंबर आप देखिए 20 से 30 के बीच में है, तो सबसे पहला नंबर हमने क्या लिया, 20 ले लिया। फिर अब काउंट करिए वन।